आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। हाँ जी, तो आज की हमारी रेसिपी है chana chaat. इसके लिए हमें वाइट चने चाहिए उबले हुए। आलू आलू को भी मैंने उबाल के छोटा छोटा काट लिया है और जो मसाले चाहिए उसमें नमक, लाल मिर्च, धनिया, chaat मसाला और ज़ीरा। अगर आपके पास चना पाउडर है तो आप वो भी डाल सकते हैं। और गार्निशिंग के लिए ऑनियंस, लेमन, हरा धनिया और पुदीना। और सॉस भी आपकी अपनी पसंद की आप कोई भी डाल सकते हैं। मैं इमली की सॉस और थाई चिली हॉट सॉस डालूँगी। तो सबसे पहले एक सॉस पैन में आपने ऑयल डाल के इसको थोड़ी देर गर्म करने के लिए रखना है। जब ऑयल थोड़ा सा गर्म होगा तो इसके अंदर हमने प्याज डाल देने हैं। प्याज भी छोटे छोटे काट के मैंने रखे हुए थे और प्याज को ब्राउन नहीं करना, बस हल्का सा आपको नरम करना है। साथ टमाटर डाल लें। टमाटर डाल के प्याज और टमाटर को अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। और ये चीज़ साथ साथ हम आज के message के ऊपर भी आएंगे। हाँ जी, तो आज का message हमारा ये है कि आपको जितना ज़्यादा आपको चाहे अपने लिए टाइम निकालना आप निकालें और कुछ ऐसा काम करें जिससे आपकी सेटिस्फेक्शन हो। अगर काम में आप का शुरू में मुश्किल है तो आप ये है कि वो करते रहें, आहिस्ता आहिस्ता आप परफेक्ट हो जाएंगे। लोगों की बातें ना सुनें क्योंकि लोगों की तरह तरह की सबके अपने अपने वे ऑफ थिंकिंग्स हैं और ये है कि आपको अपने लिए देखना है कि किस काम से आप मुतमईन हैं। हाँ जी, तो हमारा मसाला अच्छी तरीके से भुन रहा है। टमाटर और प्याज और सारे मसाले डाल के हम इसे भून रहे हैं। अगर आपको लगे कि ये थोड़ा सा नीचे से लग रहा है तो आप पानी डाल के इसे मिक्स कर लें और वाइट चने जो हैं वो ऐड कर लें। वाइट चनों को भी मसाले के साथ अच्छे तरीके से भून लें। ऐसे तो वाइट चने बॉयल हैं लेकिन मसाले के साथ भूनने से ये मिक्स हो जाएंगे। और अब हमने उबले हुए जो आलू हैं वो भी छोटे छोटे काट के रखे हुए थे, इसको भी चने के साथ मिक्स करके डाल के तो हिला लेना है। आप चाहें तो ऊपर से और टमाटर भी डाल सकते हैं और अगर ना चाहें तो कोई इतना मसला नहीं है। तो टमाटर डाल के तो फिर ये है कि आप इसे मज़ीद भूनेंगे जब तक कि सारी चीज़ें अच्छे तरीके से मिक्स ना हो जाएं। ऐसे सब चीज़ें गली हुई हैं, बॉईल हुई हुई हैं, लेकिन मसाले के साथ मिक्स करने के लिए हमें इसे हिलाना है। तो टमाटर डाल के तो अब हम इसे हिलाएंगे और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे।
ताकि सब चीज़ें बिल्कुल आपस में मिल जाएं और ऊपर से सॉस डाल लेंगे। इमली की सॉस, हॉट चिली सॉस या जो भी आपको पसंद है सॉस वो डाल के तो इसे हिला लेंगे, इसे मिक्स कर लेंगे। चूल्हा बंद करके हमने ये सॉस डालनी है। अब Chaat को अच्छी तरीके से मिक्स करके एक दफ़ा दोबारा हिलाएंगे। चना alo chaat हमारी माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त लग रही है और बिल्कुल रेडी है। इसे अच्छी तरह मिक्स करके तो डिश आउट करने की अब हम तैयारी करेंगे। जितना अच्छा आप मिक्स करेंगे उतना अच्छी Chaat में टेस्ट होगा और Chaat उतनी ही डिलीशियस होगी। हाँ जी, तो Chaat हमारी बिल्कुल रेडी है। अब देख सकते हैं सब चीज़ें आपस में मिल गई हैं, मिक्स हो गई हैं और अब हम डिश आउट करेंगे। ऊपर से हम ऑनियंस राउंड शेप में काट के, टमाटर अगर आप डालना चाहें, अगर ना डालना चाहें तो सिर्फ ऑनियन, धनिया, लेमन और पुदीना डाल के ऊपर से आप सॉस दोबारा डाल के तो सर्व कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। हाँ जी, तो आप कमेंट्स, लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखें और मुझे भी अपनी ख़ास दुआओं में याद रखिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।